हेलो दिस्तो आज हम गजोदी के प्लांट के उपर एक ऐसा फटिलाइजर अपलाई करेंगे जिसके देने के बाद बहुत सारी कलिया और फूल बनेंगे तो मैंने कुछ एक पहले प्लांट लगाये थे 15 दिन पहले गेंदा और जो है हमारे डेलिया के तो उसके ग्रोथ देख हेल्द हो गई है दोस्तो और गणिक जो फटिलाइजर है वो देने से हमारे प्लांट कभी भी खराब नहीं होते हैं वह इतना बूस्ट करता है हमारे प्लांट को हमारे प्लांट की ग्रोथ है बहुत तेजी से बढ़ने लगती है आप यह देख सकते हैं 15 दिन पहले का और 15 दिन बाद का रिसल्ट यह मेरे कुछ गुल्दोदी के भी प्लांट हैं जो मैं आज आपके साथ वीडियो शेयर करूंगी यह वाला टाइम जो होता है बहुत सारी कलियां बननी स्टार्ट हो जाती है लेकिन इसके पहले हमें इसके उपर सप्रे जरूरी है क्योंकि ब्लैक चिली लेनी है उसका पेस्ट बना कि उसमें पानी डालके उसको चान के आप सप्रे कर सकते हैं नहीं तो आप फिर नीम ओयल लेजिएगा नीम ओयल के अंदर थोड़ा सा आप डिटर्जन कोई भी वाश जो बरतन वाश करते हैं उसका लिक्विड ले सकते हैं या फिर हैंड वाश यूज करते हैं उसका लिक्विड वो भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा पेकिंग सोड़ा डालिए उसका सप्रे कर सकते हैं इसके बाद हमारे प्लांट के जो कोई भी इंसेक्ट का इटेक रहता है वो नहीं आएगा अगर आप घरेलू कुछ भी यूज करना चाते हैं तो आप नीम की पतियां लीजिए बॉयल्ड कीजिए उसको चान करके उसका सप्रे कर देजिएगा तो आपके प्लांट बिल्कुल हेल्दी भी होंगे और इंसेक्ट का टैक भी नहीं देखेगा तो सबसे पहले जरूरी बात यह है कि आप इंसेक्ट के लिए सप्रे करेंग तो अभी पिंचिंग बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि ये कलिया बनने का टाइम है और कई हमारे प्लांट के उपर तो आपके प्लांट जो है गुल्दोदी के उसके उपर भी अभी कलिया बननी स्टार्ट हो गई होगी मेरे प्लांट जो है उनके अंदर भी बहुत सारी क और फूल आने भी स्टार्ट हो गए हैं तो इसके लिए अब टाइम इसका ये रहता है कि कोई भी और गैनिक चीज है उसका पर्टिलाइस अब टियार करके उसकी स्वाइल के अंदर दीजिए ता कि वो हमारा प्लांट जो है ज्यादा कलिया बनाए और ज्यादा फूल खिलने तक हमारे प्लांट हैं और गैनिक फर्टिलाइसर अगर जाएगा तो कोई भी नुकसान नहीं होता हमारी सॉईल खराब नहीं होती है प्लांट की तो इससे हमारे प्लांट भी हेल्थी दिखते हैं और बहुत जो मैं हमेशा और गैनिक ही उसके आप भी आयूप करते ही तो कोई भी केमिकल अगर फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो उसके कुछ भी क्वेंटिटी जादा चलेगी तो हमारा प्लांट खराब हो जाता है यह देखे मैं आपको दिखा रही हूं ब्लैक इंसेक्ट्स होते हैं चोटे-चोटे ब्लैक माइट से इस तरह की होते हैं तो जब हम पिंजिंग करते हैं तो आप इनकी टिप भी अटा देते थे अभी इनकी टिप को कुछ भी नहीं करना अटाना नहीं क्योंकि यह कलिया बनने का टाइम है तो कलिया बहुत असानी से अब बन रही होंगी और फूल भी आने स्टार्ट हो गए होगी तो अब हम इनकी जो टिप है नहीं अटाएंगे पिंजिंग बिल्कुल नहीं करेंगे प्लांट के अंदर चेड़ चड़ नहीं करेंगे तो यह कुछ हमारे प्लांट है जो अक्सर थोड़ी पतियां अगर ओवर वाटरिंग होगी तो ओवर वाटरिंग से हमारी जो प्लांट के पतियां थो आपको लगे कि मिठी ड्राई है तब देनी है तो आप अपने प्लांट के अंदर जो है ध्यान रखें कलिया हूं तो पिंचिंग ना करिए, उनको कर सकते हैं जब यह भी कलिया वैसे तो यह महीना पिंचिंग का है ही नहीं है तो जो है सेप्तमबर अक्तूबर में में से ही निकलता है बिल्कुल और गैनिक है और न्यूटन से भर पूर है तो उसी फटिलाइजर को हम आज अपने प्लांट के अंदर देंगे तो मैं अक्सर आपके साथ जो भी प्लांट के अंदर देती हूं शेयर करती हूं तो चलिए ये है मेरे पास सोया चंग से अगर जैसे हम राइस बॉयल करते हैं उसका भी मार्नी मैंने डाला है क्योंकि इसके अंदर भर पूर न्यूटरिंस होते हैं सोया चंग में भी होते हैं उसके पानी को भी आप में कियेगा नहीं तो इसके साथ हम मिलाएंगे एक नाइट्रोजन रिच कंपोस्ट ये मेरी है सोया चंग सो और थोड़ा सा राइस वाला वाटर है बॉयल करने के बाद इसके अंदर डाल दूँगी ओवरनाइट आप रख सकते हैं अगर आप इंस्टेंटली भी देना चाते हैं तो आप दे दीजिएगा कोई नुकसान नहीं है इसका मग थोड़ा सा 7-8 घंटे हम इसे सो कर देंगे तो इसकी जो है अंदर खुलने की जो एक्षमता है बुड़ी अच्छे से होगी और यह हमारा फटिलाइजर और भी थोड़ा चा अच्छा बन जाएगा बटा गर इंस्टेंटली देना चाहते हैं तो आप इसमें पानी मिक्स करके दे सकते हैं आपके को इसका जो है अभी सही टाइम है हर और जनीक फटिलाइजर अप 15 दिन अपलांट के अंदर के अंदर दे सकते हैं इसका कोई साइड इफ get कोई नुकसान नहीं होता के देने के बाद आपके प्लांट के अंदर कलीया तो भरपूर्ब वहनें गीं देखे मेरे प्लांट से इनके अंदर कलिया भी बनने स्टार्ट हो गई हैं तो वैसे भी अक्तूबर सम्टमर का महीना ऐसा होता है कि हम जो है रिच वाला फटिलाइजर देते हैं सभी तरह की खाद जो गोबर की खाद है वमी कंपोस्ट है किचन से निकला हुआ वेस्ट उसक कर सकते हैं तो बट अब आफ मों औरगेनिक ही देंगे देखिए मेरे प्लांट से अंदर फूल के लिया बन चुके हैं आपके भी प्लांट से अंदर बन चुके होंगे तो औरगेनिक अप 15 दिन के अंदर यूज़ करते रहें बनाना पील्च का आप दे सकते हैं उससे भी बहुत अच्छा result मिलता है तो ये मेरे कुछ tips हमेशा मैं आपके साथ share करती रहती हूँ I hope आपको पसंद आया होगा और आज का वीडियो useful भी रहा होगा चैनल पर पहली बार आए हैं तो जरूर वीडियो को like जरूर करेगा और share जरूर करेगा जादा से जादा ये कुछ मेरे petunia के flowers हैं तो ये भी अच्छे से growth इनकी हो रही है तो ये मैं आपके साथ share करती रहूँगी और आगे भी दखाती रहूँगे तो चले मिलेंगे एक नई upload के साथ तिल देन टेक केर भाई भाई अपनों और अपनों का ध्यान रेखिए और अर्गैनिक चीजों यूज करिए और अपने गार्डन के अंदर ज्यादा से ज्यादा फ्लावरिंग पाईए थैंक्स आप वाचिंग है मैं आईज जे टी के बाब बाब